साथियों आज के इस वीडियो में हम आपको अपनी गर्ल्फेंड की चैटिंग दिखाने वाले हैं और इमोजी का मतलब समझाएंगे फलानी बेवी से चैटिंग करके कि इमोजी का मतलब क्या होता है जैसे मैंने इनसे पूछा हाई कैसी हो अब देखो आइसे लिखते है ना अक्सर लोग इमोजी भेजते हैं हर तरह की लेकिन मतलब नहीं समझते है आज मैं पूरा बताने वाला हूँ मैंने पूछा हाई कैसी हो और इनका अगर यह थोबड़ा आ गया तो इसका मतलब समझ लो मामला गड़बड़ है समझ रहे हो ना अब पूछा अगर क्या हुआ हुआप इन्होंने कुछ नहीं बताया और इन्होंने क्या किया फिर भया एक अच्छी वाली इमोजी बेठ दिया बड़ियाँ वाली मतलब समझ रहा हो तो यानि की रिडि है समझ रहे हो ना चलो मतलब समझ हो पूरा बिस्तार से और यह फलानी बेशान क्यों है हम बात करे प्यार या और अन्य चीजों को दुलार अपनापन जैसे भाव को दिखाने के लिए, एमोशन को दिखाने के लिए इमोजी उज़ होती है उनके बारे में, जैसे देखिए, ये क्या है, खुसी से बारा हुआ चेहरा, आपको दिख रहा है, क्लियर आरहें एक दम बढ़िया, ह खुसी के लिए, हसने के लिए, कोई भी इमोजी भेच देते हैं, लेकिन इन सब का अलग अलग मतलब होता है, दूबधा में हफना या खुसी से पसीना पसीना होना में, ये भेचा जाता है, कुछ लोग इसको रोना भी समझ लेते हैं, कि खुसी से आंसू निकल रहे हैं, स वीडियो को लाश तक देखो के तब ही समझ में आएगा खुसी से जुबान बाहर निकालना ये इसको बोलते हैं इसको कहीं लालच या किसी चीज़ को देखकर लालच आना भी बोलते हैं खुसी में सांत रहना है एटिट्यूट वाला है ना समझ रहो ये आज तक क्या आप ज अच्छे दिन आ गए अब देखो आगे लेकिन आज कल लोग तो ऐसे बेजते रहते हैं उनको मतलब है नहीं पता इसका ये क्या है ये किसके लिए आखे बंद करके मुख बनाना कि यहां रेडी है समझ रहो इसको देखो खुसी से खिलते हुए चेहरे से चुम्मी देना औ मजाग था प्यार नहीं था मजाग था अगला जो इस्टेप होगा वो दुख और इमोशन को मतलब उस तरीके के भाव को फीलिंग को पदरसित करेगा इसका वीडियो में तभी बनाऊंगा पूरा फुल सभी इमोजी का जब आप कमेंट करके बताओगे कहां इसका भी वीडियो को अपनी वाली को भई कि ऐसे ऐसे कमेंट में ऐसे इसी इस्तिति में आएसे इमोजी बेजा करो ठीक है मतलब तो जान जाए कम से कम तभी तो आगे कुछ चलेगा बात होगी तभी तो बात बढ़ेगी ठैंक यू वीडियो को सेर करना ना बूलना उसकी कसम है जि यह इसमें से मैसेज आ रहा था इसमें से रिपलाई हो रहा था ठीक है तो अभी यहां सीट खा लिए कोई नहीं है